जैसा कि हम जानते हैं आने वाले जून 19 को राज़सभा एलेक्शन होने वाले हैं और इसी सिलसिले में राजनेतिक गहमा गहमी जो होती है वो काफी बढ़ चुकी है और दोनों ही कॉंग्रेस और भाजपा और जितनी भी रिजिनल पार्टी हैं वो पूरी तरीके से इस तयार में जूटे हुए है कि जो उनके खाते में राज़सभा की सीटे आनी चाहिए वो आ जाएं लेकिन इसी दोरान हमने ये देखा कि किस तरीके से भाजपा ने ये जो पूरा जो राजनेतिक पिच है जो पूलिटिकल पिच है वो बहुत ही जादा एक तरीके से हाई कर दिया ह और जस्ट राज़सभा इलेक्शन से पहले हमने देखा कि किस तरीके से गुजरात में तीन कॉंग्रेस MLA ने रिजाइन कर दिया जस्ट राज़सभा इलेक्शन से पहले और उसकी वज़े से कॉंग्रेस की जो सीटे घटकर 65 हो गई और कॉंग्रेस को 68 सीटे चाहिए है द स्रिफ एक ही सीट जीत पाएगी तो इतनी जादा हमने इस तरीके का जो political competitiveness है वो लोगसभाई elections में देखा है लेकिन राज्यसभाई elections को इतने इंडिया की अगर सारी हिस्तियास देखा जाए political history देखा जाए तो राज्यसभाई election कभी इतनी competitively नहीं लड़ा जाता था क्योंकि वो indirect voting होती थी first preferential voting होती थी और जिनके जितने MLA है वो उसे साब से seat माना जाता था कि वो तय है और वो हो जाए और उतनी seatे उन parties को upper house में मिलनी चाहिए लेकिन भाज्पा के के साशन में नरेंद्र मोदी के साशन में ऐस राज्यसभाई हर राज्यसभाई election एक बहुत ही competitive affair हो गया दोहजार सत्रा में हमने देखा था कि किस तरीके से last moment तक Congress के दिगज नेता अहमद पतेल को गुजरात में अपनी राज्यसभाई की seat बचाने के लिए काफी जादा जोड तोड करनी पड़ी यह इसलिए हुआ क्योंकि last moment पर 9 Congress MLA's ने उनके खिलाब वोट कर दिया भाज्पा के पैंडिरेट को वोट कर दिया तो यह राज्यसभाई election भी इसलिए बहुत ही जादा interesting हो गया है आजकल के जमाने में और अमिश्या और भाज्पा का तो यह मानना ही है कि कि Parliament से लेकर पंचायत तक हर चुनाओ को यह जो आज की जो नई भाज्पा है वो seriously लेती है और राज्यसभा election उनके लिए इसलिए भी important हो जाता है क्योंकि अभी तक वो अपने लोग सभा के strength पर काफी जादा policies और bills पारिद करवा रहे थे जहां पर उनके लिए अपनी bills और अपने policies को पास करवाना बहुत ही जादा असान है almost NDA भाज्पा खुदी 300 से जादा seat पर है और NDA कुल मिला कर देखा जाए तो दो तीहाई बहुमत के आसपास ही है मगर जहां उनको पूरे पिछले 6 सालों में problems हुई है वो है राज्यसभा और राज्यसभा में उनकी majority नहीं होने के कारण उनको हमेशा regional parties, non NDA parties के साथ एक consultative process में जाना होता है जो की एक तरीके से उनके लिए एक road block जिसको हम मानते हैं वो है और इसी लिए अगर अभी इस राज्यसभा elections के लिए देखा जाए तो वो बाज्चपा के लिए और भी ज़्यादा important है क्योंकि 55 vacancies हैं अभी और 55 जो March में announce हुई थी और अभी जुनाव आयोग ने जून एक को ये का है कि 55 के अलावा और छे सीटे चार करनाटका में एक करुनाचल प्रदेश में और एक मीजोराम में वहां की भी सीटे फिल होनी है अभी वहां पे भरी जानी है तो कुल मिलाकर देखा जाए तो 61 सीटो का ये मामला है और इसलिए भाजपा और कॉंग्रेस और सारी जितने भी दले हैं उसको बहुत जादा सीरिसली ले रही है जो 55 जो पहले की जो सीटे जो अनाउंस की गई थी उसमें 37 अल्रेडी भरे जा चुके हैं वो अनपोस्ट वहां पर इलेक्शन हो गया है मतलब MLS जितने थे वहां पर तैय था कि इसी दल का राजसभा मेंबर बनेगा तो 37 अल्रेडी अनपोस्ट इलेक्ट हो चुके हैं जो बाकी की जो 18 सीटे बचती हैं वहां पर पूरी तरीके से ये जो इलेक्टोरल कॉंपिटिटिवनिस दिखा जा रहा है और वही चीज हमने देखा अभी गुजरात में इस तरीके से हुआ मध्यप्रदेश में भी ये जो राजनेतिक गर्मी है वो बढ़ती जा रही है और राजस्थान में अशोग गैलोट ने ये अक्यूजेशन लगाया है कि उनके MLA को किस तरीके से तोड़ने की कोशिश की जा रही है एक राजसभा इलेक्शन के दौरान और इसी कारण बहुत सारे गुजरात के MLA और राजस्थान के कॉंग्रेस के जो MLA है उनको रिजॉट में अभी बंद करके रखा गया है क्योंकि इलेक्शन में वो जाकर डिरेक्टली ताकि क्रॉस वोटिंग ना हो ताकि होर्स ट्रेडिंग ना हो और ये जो पच्पन की अगर जो अठारा जो सीटे हैं और ये पूरे जो सीट हो तो उसमें भाजपा को करीबन आठ सीटे मिलनी चाहिए तीन गुजरात में दो मध्यप्रदेश में और एक राजस्थान जारकंड और मनीपूर में और कॉंग्रेस को उसी लिहाज से पांच सीटे मिलनी चाहिए लेकिन ये कॉंपिटिशन में अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि लास्ट मोमेंट पे अगर क्रॉस वोटिंग हो त और कॉंग्रेस को पांच सीटों का फाइदा होना है तो वो जो पूरा जो टैली है बीजेपी का इस चुनाओं के बाद 86 हो जाएगा और कॉंग्रेस का 44 हो जाएगा और 245 के हिसाब से अगर हम देखा जाए तो 123 होता है हाफवे मार्क और बीजेपी एक तरीके से अपने आ फाम प्रही फेश् का इसलिए यहाँ पर भाजपाक की लिए एक एक सीट अगर कोई वी एक सीट अगर राजस्तान में एक सीट एक सीट एक्स्ट्रा गेंग करते हैं तो उनके लिए यह बहुत बड़ा फाइदा होगा क्योंकि पूरी तरीके से फिर NDA LAUGH में के एक दम करीब पहुँच जाएगी या फिर उसको क्रॉस करने की भी उनकी ये एक तरीके से कामना है, तो आने वाले दिनों में हम देखेंगे कि जिस तरीके से अभी गहमा गहमी चल रही है वो आने वाले दिनों में क्या स्वरूप लेता है, लेकिन ये बात तो तैह है कि भाजपा अपने पूरी तरीके से जो मनी वाइस भी और मसल वाइस भी बहुत ही जादा डॉमिनेंट है वो कॉंग्रेस को खास करके इतनी असानी से जो जितने वो पांचों सीट जीतने तो नहीं देंगे बाजपा का यह हमेशा रवया रहा है कि वो जितने भी रिजनल पार्टी से उनको बहुत जादा अफेंड नहीं करती है उनकी जितनी भी सीटे हैं उनको लेने देती है मगर जहाँ जहाँ बाजपा और कॉंग्रेस का डिरेक्ट मुकाबला है वहाँ पर यह देखा गया है कि क तरीके से उसका कंपोजिशन रहेगा यह देखने वाली बात रहे हैं संग परिवार के जो क्रिटिक्स हैं कई सालों से यह कहते आ रहे हैं कि संग परिवार RSS BJP हमेशा डबल स्पीक में बात करती है डबल स्टैंडर्ड सोन के कहती कुछ है और करती कुछ और है और यह क्यों देखा अगर आप याद कीजिए कि लगातार लॉकडाउन के दौरान जब भी ऑपोजिशन कोई सवाल खड़े करती है चाहे वो टेस्टिंग का हो चाहे वो माइगरंट लेबर क्राइसिस का हो तो कई बार मोधी गवर्मेंट के जो मिनिस्टर्स है भाजपा के जो न है वो फेबररी से आ रहा था लेकिन उस जब लॉकडाउन हुआ 23 मार्च को ही इसलिए 23 मार्च को हुआ और 23 मार्च को ही शिवराज सिंग चोहान ने मद्रदेश चीफ मिनिस्टर के तोर पे अपना शपत ग्रैन किया तो उससे पहले लगातार हमने देखा कि किस तरीके से जोती रादिति सिंधिया अपने भाई समयले को लेकर रिजॉर्ट में रहे और जब तक और फिर उसके बाद कमलनाथ की सरकार गिरी तो मदर जब तक भाजपार ने अपनी सरकार मद्रदेश में स्तापित नहीं की तब तक प्रप्रदान मंत्री जी ने हमारे लॉकडाउन क का कॉल दे चुके थे और फिर लगातार दो महीनों में उन्होंने यही कहा कि राजनीती करने का ये वक्त नहीं है और एक जुट होकर सारे दरलों को साथ मिलकर काम करने का ये वक्त है अब जब लॉकडाउन खुल रहे तो होम मिनिस्टर जो है मारे ग्रियमंत्री वो तीन वर्चुल रैली उन्होंने किया पॉलिटिकल रैली थी उन्होंने हाला कि ये कहा कि ये इलेक्शन रैली नहीं है लेकिन वो जो तीन राज्यों का जो चुनाओ था उनका वो जो चौइस था वो देखने लाइक है कि बिहार, वेस्ट बिंगॉल और ओडिसा ये तीनों वहां पर उनकी सरकार किसी तरीके से आये, उन्होंने काफी अच्छा प्रदर्शन लोकसभा में भी किया था, और ओडिसा भी वो है कि नवीन पतनायक की सरकार जब खतम होगी, ये कहा जा रहा है कि सेकेंड लाइन अव लीडर्शिप नहीं होगी, तो नवीन पतनायक के ब राजनेतिक भाषन था, उन्होंने इलेक्शन की बात भी की, कि वहां बिहार में दो तिहाई बहुमत से वो जीतेंगे, और जाके वेस्ट बिंगॉल जो अपने कोवेट के केसिस को लेकर, ये कोरोना वाइरस पैंडमिक को लेकर, और साइकलोन अमफान को लेकर, इतनी तरी हो पें बात की, जो कि politically contentious है, लगातार इन मामलों पे अलग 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 धलोग में जघड़े होते आ रहे है, उन्होंने राम मंदीर की बात की, उन्होंने त?. पूरी तरीके से राजनीती करने का वक्त नहीं है तो इस पूरी तरीके से अगर हम देखें अगर कुल मिलाकर और तो बिहार में भी उन्होंने पूरी तरीके से राजनीतिक भाषन दिया वेस्बिंगॉल में भी जाकर ममता पे अटाक किया और ओडिसा में भी जाकर उन्होंने एक तरीके से अपने आपको अल्टरनेटिव की तरीके से दर्शाया ये कहते हुए कि नवीन पतनाईक जी ने अच्छा काम किया है लेकिन उन्होंने अच्छा काम तभी वो कर पाए क्य तो वो नहीं होता है और यही चीज़ हमने देखा लगातार दो महिने में यह वो कहते आये हैं कि मामलनाथ की सरकार गिरने का गिरने का जो रिसPoncibility ओर भाजपा का नहीं है और भाजपा का उसमें कोई कि सरकार गिरे तब तक वो नहीं हो पाता तुलसी सिलावत जी का नाम लिया जोतीरादित्य सिंद्या का नाम लिया उन्होंने कहा कि उनको मैंडेट मिला हुआ था सेंटर से कि यहां की सरकार गिराए और वो उनका पूरी तरीके से समझतन करेंगे और अभी जिस तरीके से रा जिस सबहा का इलेक्शन जो होना था वो अब कॉंपिटिटिव हो चुका है तो इस तरीके से हमें पता चल रहा है कि जो राजनेतिक जो पिछ है वो फिर से तयार हो चुका है कोविट के केसेस में आज भारत पूरे वर्ल्ड में आज चौथे नंबर पर पहुंच चुका है लॉकटाउन सबी जान रहे है कि फेल हो चुका है लेकिन कहीं न कहीं यह लग रहा है कि अब नरेद्र मुदी का जो सरकार का जो सलोगन है आत्म निर्भर था और आत्म निर्भर भारत वो कहीं न कहींगा ऐसे ही छोड़ दिया गया है लोगों पे कि अगर कोविट से बचन होता है है हो अपोता है